क्या आपका भी सपना है गवर्नमेंट जॉब पाना? क्या आप भी घर बैठे बहुत ही कम फीस पर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी एक सीजी व्यापम टॉपर से गाइडेंस लेना चाहते हैं? तो डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ आप स्टोर में जाकर कोर्स परचेज कर सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने कलचुरी वंश का 56 नंबर के क्वेश्चन तक देखा था। आज हम उससे आगे का क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है 57, रतनपुर गृह का अंतिम जीवित सदस्य कौन था? तो रघुनाथ सिंह। इसी के समय भास्कर पंत ने यहाँ हमला किया था, ठीक है। भास्कर पंत कौन था? जो मराठे थे, ठीक। हैहयवंशियों से, हैहय से छत्तीसगढ़ पर मराठों का नियंत्रण कब हुआ? तो 1741 में। कब किया था उसने आक्रमण? 1741 में, ठीक है। राजा रत्नदेव ने रतनपुर की स्थापना कब की थी? तो 1050 ईस्वी में हमने देखा था, ठीक है। रतनपुर की स्थापना की थी और महामाया मंदिर का निर्माण कराया था। इनमें से किस राजा ने के बाद हैहयवंशी राजवंश को उसका नाम दिया गया? तो हमने देखा था, सॉरी, हैहयवंशी नाम तो अकाल देव ने जब स्थापना किया था उस समय इस, इनका इसका नाम हैहयवंशी था, ठीक है। परंतु उसका वास्तव में कौन सा है था? यदु हैहयवंशी था, ठीक है। है राजवंश को उसका नाम दिया गया था यदु हैहयवंश, ठीक। रतनपुर की स्थापना किसने की थी? तो रत्नराज प्रथम ने, ठीक है। रत्नराज या रत्नदेव भी कहलाते हैं, ठीक है, रत्नदेव प्रथम। फिर देखते हैं निम्नलिखित कलचुरी राज राजाओं में कौन गोरखनाथ का शिष्य था? तो जाजल्य देव। जाजल्य देव जो प्रथम थे ना, उन्हें गोरखनाथ का शिष्य माना गया है, ठीक है, गोरखनाथ का शिष्य। ये कहीं पे बुक्स बुक्स में उतना अवेलेबल नहीं है, आप डायरेक्ट भी याद रख सकते हैं, ठीक। 1741 में रतनपुर राज्य पर नागपुर के किस भो, भोसला शासक ने भास्कर पंत के आक्रमण ने आक्रमण किया था? तो रघुजी प्रथम, ठीक है। क्या बोल रहे हैं? 1741 में रतनपुर राज्य पर नागपुर के किस भोसला शासक के समय भास्कर पंत ने आक्रमण किया था? तो यहाँ तो शासक थे रघुनाथ सिंह, ये छत्तीसगढ़ में थे, ठीक है, ये सीजी में थे, ठीक। और नागपुर में कौन थे? नागपुर में थे रघुजी, ठीक है, रघुजी। तो कठिन नहीं होगा याद करना, यहाँ रघुजी, वहाँ वहाँ रघुनाथ, यहाँ रघुनाथ जी, वहाँ रघुजी, ठीक है। फिर रतनपुर के कलचुरी शासक पृथ्वीदेव प्रथम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है कि उन्होंने सकल कौशलाधिपति की उपाधि धारण की थी, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है पृथ्वीदेव प्रथम ने ही उसके बारे में बताया कि तुम्माण में पृथ्वीदेवेश्वर मंदिर का निर्माण किया था, ठीक। जाजल्यदेव प्रथम ने सुवर्णपुर उड़ीसा के राजा भुजबल को पराजित किया था और उस पर अधिकार किया था। किसने पराजित किया था? जाजल्यदेव प्रथम ने भुजदेव को हराया था उड़ीसा के, ठीक है। और क्या है इसके बारे में, बस इतना ही बताया गया है। नेक्स्ट है महमूद खिलजी ने रतनपुर पर आक्रमण कब किया? तो महमूद खिलजी ने किया था 1440 से 1441 के बीच में, ठीक है, 1440 से 41। नेक्स्ट है कलचुरी के शासक और उन्होंने जो कार्य किया था उसे सुमेलित करना है, तो हम डायरेक्ट उनके कार्य को देख लेते हैं। कमल राज ने क्या किया था? उत्कल राज्य पर आक्रमण, उत्कल मतलब उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा पर आक्रमण किया था कमल राज ने। जाजल्यदेव प्रथम ने चक्रकोट के राजा सोमेश्वर देव को पराजित किया था। चक्रकोट, भ्रमरकोट, बस्तर जो छिंदक नागवंशी राजा थे, हमने देखा था सोमेश्वर वंश, सोमेश्वर देव को पराजित किया था। रत्नदेव द्वितीय ने गंगा राजा अनंतवर्मन को पराजित किया था। गंगा नहीं, गंग राजा है, ठीक है, गंग राजा अनंतवर्मन को पराजित किया था, ठीक, रत्नदेव द्वितीय ने। और जाजल्यदेव द्वितीय ने त्रिपुरी के राजा जयसिंह के आक्रमण को विफल किया था, ठीक, जाजल्यदेव द्वितीय ने त्रिपुरी के राजा जयसिंह का आक्रमण को विफल किया था। नेक्स्ट है मुगल बादशाह जहांगीर ने रतनपुर पर हमला कब किया? तो 1618-19 में, ठीक है। जहांगीर ने रतन रतनपुर पर कब हमला किया ऐसा तो कहीं पे प्रमाणिक मिला नहीं है, बट ऐसा लिया गया है इसमें 1618-19 में, ठीक है, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं। मुगल शासन काल के दौरान छत्तीसगढ़ को क्या कहा जाता था? रतनपुर, ठीक, इसके बहुत सारे नाम हैं, कुबेरपुर, रत्नपुर, मणिपुर, ठीक। तो उस समय मुगल शासन काल के दौरान क्या कहा जाता था? रतनपुर। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के कलचुरी शाखा के राजा कलिंग ने अपनी प्रथम राजधानी कहाँ बनाई थी? तो माण में हमने देखा था। प्राचीन काल से निम्नलिखित में से किस राजवंश ने छत्तीसगढ़ पर सबसे लंबे समय तक शासन किया? तो कलचुरी ने, ठीक है, कलचुरी ने 1000 से 1741 तक शासनकाल किया, ठीक है, 1000 से 1741 के बीच शासनकाल किया, तो सर्वाधिक लंबा शासनकाल रहा इनका, ठीक है। फिर देखते हैं इनके जो कार्य हैं उनको सुमेलित कीजिए। तो पृथ्वीदेव प्रथम, पृथ्वीदेव प्रथम ने क्या किया था? सकल कोसलाधिपति की उपाधि धारण की थी, ठीक है, पृथ्वीदेव प्रथम ने सकल कोसलाधिपति की उपाधि धारण की थी। जाजल्यदेव प्रथम, इन्होंने क्या किया था? छिंदक नागवंशी राजा सोमदेव को, सोमेश्वर देव को पराजित किया था। जाजल्यदेव द्वितीय ने क्या किया था? त्रिपुरी के कलचुरी राजा जय सिंह को पराजित किया था। और पृथ्वीदेव द्वितीय ने किया था, इसके जो सेनापति हैं जगतपाल ने राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था, ठीक है।
फिर देखिए, फिर से जोड़ी मिलाना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कलिंगराज, कलिंगराज ने तुम्माड़ को राजधानी बनाया था, ठीक, ये तीसरा वाला होगा, ये तीसरा। फिर जाजलदेव प्रथम, इन्होंने क्या किया था? बस्तर के सोमेश्वर देव को पराजित किया था, तो ये चौथा हो गया। कल्याण साय ये मुगल दरबार में उपस्थित हुए थे, तो पहला हो गया। रघुनाथ सिंह ने मराठा सेना के समय समक्ष आत्मसमर्पण किया था, तो ये दूसरा हो गया, ठीक है, तो ऐसा क्रम होगा। <clears throat> इस राज्य में रतनपुर के कलचुरी वंश के निम्नलिखित में से किस शासक ने त्रिपुरी के शासक जयसिंह को पराजित किया और उसके राज्य पर आक्रमण किया? तो त्रिपुरी के शासक जयसिंह के वाला याद रखना, कौन किया था? जाजल देव द्वितीय, ठीक है, त्रिपुरी के शासक जयसिंह, ज, ज से जय, जय से जाजल, पर जाजल देव द्वितीय ने किया था, ठीक। कलचुरी वंश की कुल देवी कौन थी? तो गजलक्ष्मी थी, उनकी कुल देवी गजलक्ष्मी थी, ठीक है, और पर उनके सिक्कों में ओम नमः शिवाय लिखा होता था, ठीक। कलचुरी राजवंश का राजा कल्याण साय रतनपुर राज्य का शासक था, ठीक, ये कथन है। दूसरा, मुगल सम्राट जहांगीर की आत्मकथा में उसका उल्लेख है, तो कथन और कारण दोनों सत्य है और उसकी व्याख्या करते हैं, ठीक है। मुगल बादशाह जहांगीर की आत्मकथा तुजुक ए जहांगीर है, जिसमें छत्तीसगढ़ के कलचुरी शासकों का उल्लेख मिलता है। उनके अनुसार कलचुरी शासक कल्याण साय ने आठ वर्ष तक मुगल दरबार, मुगल शासक जहांगीर के दरबार में बिताए थे, ठीक है। नेक्स्ट है, कलचुरी वंश के निम्नलिखित शासकों ने छत्तीसगढ़ पर शासन किया, तो क्रम बताना है, सही कालक्रम। तो अगर हम, अगर आपको सही कालक्रम पढ़ना है, इसके बारे में पढ़ना है, तो आप Yogendra Sahu classes app application download कर सकते हैं, ठीक है। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा नीचे, वहाँ जाके आप क्लिक क्लिक कीजिए, एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहाँ से आप ये जो कोर्स है छत्तीसगढ़ का full length course, crash course, ठीक है, पटवारी के लिए अभी जो आने वाला है, हॉस्टल वार्डन के लिए, इन सब में यह काम आने वाला है, तो आप वो कोर्स परचेज कर सकते हैं, ठीक। यहाँ मैं सीधा आपको क्रम बताती हूँ कि पहला कौन था। कलचुरी वंश में जो कालक्रम है तो सबसे पहले आएंगे कमलराज, ठीक है, कमलराज पहले आएंगे, तीन तीन पहले आएगा। उसके बाद है रत्नदेव प्रथम। कमलराज ये एक हज़ार बीस से एक हज़ार चालीस तक रहते हैं, ठीक है। फिर रत्नदेव प्रथम आते हैं दूसरे नंबर, ठीक है, तीन दो। फिर रत्नदेव प्रथम आएंगे एक हज़ार चालीस से एक हज़ार पैंसठ तक रहता है इनका कार्यकाल, ठीक है। फिर आते हैं रत्नदेव प्रथम के बाद है आएंगे हाँ जाजल देव प्रथम, ठीक है, जाजल देव प्रथम आएंगे। इनके बाद रत्नदेव प्रथम के बाद पृथ्वीदेव प्रथम आते हैं, बट यहाँ पे दिया नहीं है, तो यहाँ पे आएगा जाजल देव प्रथम, जिनका शासनकाल कुछ एक पंचानवे से समथिंग शुरू होता है, ठीक है, इसे देखना पड़ेगा। तो ये ये दोनों डेट आप याद रखिए। फिर लास्ट में आते हैं जगत देव, ठीक।
नेक्स्ट है, कलचुरी काल में इस राज्य में सती प्रथा प्रचलित थी, जिसमें तुम प्रमाण रतनपुर में कहाँ प्राप्त होते हैं? तो सती मंदिर में, ठीक है, सती चौरे में, सॉरी सती चौरे में प्राप्त होती है। कलचुरी काल में जो सती प्रथा प्रचलित थी, वैसे तो कलचुरी काल के बाद जो मराठा शासन काल आया था ना, उसमें ये प्रथा प्रचलित थी, ठीक है। और वहाँ के जो शासक थे बिंबाजी भोसले, उनकी पत्नी थी बिंबाजी भोसले की आनंदी बाई, उनके सती होने का उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो वो हम आगे देखेंगे भोसला जब वो भा जब हम मराठा शासन काल पढ़ेंगे तब, ठीक। तो सती चौरे में मिलता है ये, यहाँ पे ध्यान रखिए। किस कलचुरी राजा ने बस्तर के छिंदक नागवंश के राजा सोमेश्वर देव को पराजित किया था? तो जाजल देव प्रथम ने, ठीक है। जाजल देव प्रथम का अभी मैंने बताया था एक हज़ार पंचानवे से स्टार्ट था, वो कब कहाँ कब तक है? ग्यारह सौ बीस तक, ठीक है। तो ये डेट भी आप याद रख लीजिएगा। रतनपुर के किस राजा ने के कार्यकाल में मराठा सेनापति भास्कर पंत ने आक्रमण किया था? तो रघुनाथ सिंह के कार्यकाल में सत्रह सौ इकचालीस में किया था। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ के रतनपुर से शासन करने वाले कलचुरी मूलतः किस स्थान के थे? तो माहिष्मती। अब माहिष्मती साम्राज्य में आप बाहुबली देखे होंगे तो पता होगा, तो वो जो क्षेत्र था ना, वो उड़ी सॉरी जो त्रिपुरी जबलपुर वाला क्षेत्र था उसे ही कहा जाता था, ठीक है, माहेश्वरी, ठीक। कलचुरी राजवंश प्राचीन राजवंशों में से एक है। कलचुरी नरेश महिष्मान से माहिष्मती नगर बसाया था, जो बाद में त्रिपुरी कहलाया, ठीक है। वही जो है माहिष्मती जो है त्रिपुरी कहलाया। इसी त्रिपुरी राजवंश की एक कलचुरी शाखा ने कालांतर में छत्तीसगढ़ में शासन किया था, ठीक है। गंगवंशी अनंतवर्मन चोडगंग को किस कलचुरी शासक ने पराजित किया? तो रत्नदेव द्वितीय ने, ठीक है। रत्नदेव द्वितीय ने गंगवंशी को अनंतवर्मन चोडगंग को पराजित किया था। कहाँ पे किया था? कलचुरी रत्न कलचुरी रत्न द्वितीय ने उड़ीसा के गंगवंशी शासक अनंतवर्मन चोडगंग को शिवरी नारायण जांजगीर चांपा के समीप हराया था। कोमोमंडल के अधिपति वज्जू वज्जू वर्मा की पुत्री नोलन्ना से विवाह करने वाले कलचुरी शासक का नाम था तो रत्नदेव प्रथम। रत्नदेव प्रथम की पत्नी थी कौन थी? नोलन्ना देवी, जो एक विदुषी महिला थी, मतलब विदुषी मतलब होती पढ़ी लिखी महिला थी, ठीक है। रत्नदेव प्रथम ने कोमोमंडल अधि के अधिपति वज्जू या वज्जू वर्मा की कन्या नोलन्ना से विवाह किया था। उनकी कोई उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं होने के कारण उत्तर पूर्व में बिलासपुर अर्थात पेंड्रा क्षेत्र रत्नदेव को प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो ये जो वजू वर्मा का जो क्षेत्र है, पेंड्रा वाला जो क्षेत्र है, वो किसको? रत्नदेव प्रथम को प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो ये हमारा कलचुरी जो प्राचीन राजवंश से संबंधित अभी खत्म होता है। इसके बाद हम कलचुरी कालीन प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में एमसीक्यूज करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। Thank you.